बोली dada nagdev जी महाराज की। एक किसान अपने खेतों में काम कर रहा था। काम करते करते एक nagdev जी महाराज उसको मुंह लगा देता है। मुंह लगने के बाद पूरे शरीर में दर्द महसूस होने लग जाता है। किसान तड़प रहा है, रो रो कर nagdev जी महाराज को क्या कहता है। vijender foje रोज खेड़िया जी ने बहुत सुंदर पंक्तियां लिखी हैं। आइए एक bhajan के द्वारा कैसे। मुँह ला दिया जहर तार दे, क्यों लीला मने बनावे से। ना तारे तो मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कुआवे से।
ना तारे तो मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कुआवे से। मुँह ला दिया जहर तार दे क्यों लीला मने बनावे से।
ना तारे तो मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कुहावे से।
ना तारे तो मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कुहावे से।
मुंह का थूक सूख गया जहरियो भीतर तक जालिया।
मुंह का थूक सूख गया जहरियो भीतर तक जालिया।
लुक के कित जागा चाल तेरे मढ़े पे आलिया।
लुक के कित जागा चाल तेरे मढ़ पे आलिया।
भगत तेरा यो मरने लाग रहा हो।
भगत तेरा यो मरने लाग रहा।
दूध कटोरा बावे से।
ना तारे तो मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कुआवे से। ना तारे तो मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कुआवे से।
शिव भोले मेरा जी काटेगा तेरा सिंगार गले का।
शिव भोले मेरा जी काटेगा तेरा सिंगार गले का।
दादा हो के मुंह फेरे के फायदा उतार बने का।
दादा हो के मुंह फेरे के पैदा अवतार बनेगा।
हो जहर तारण ने त्यार नहीं
हो, जहर तारण ने त्यार नहीं,
क्यों तरपाल बिछवावे से।
ना तारे ते मुंह फेर जकू इच्छाधारी कवावे से। ना तारे ते मुंह फेर जकू इच्छाधारी कवावे से।
हर भादवे की पंचम ने मैं तेरे धाम पे आऊं सू।
भादवे की पांचम ने मैं तेरे धाम पे आऊं सू।
ये बेटे में नहीं आया मेरा, मैं तो जीना चाहूं सू।
ये बेटे में नहीं आया मेरा, मैं तो जीना चाहूं सू।
हो धीर बंधा दे आस जगा दे।
ओ धीर बंधा दे आस जगा दे।
या सांस टूटती जावे से।
ना तारे तो मुंह फेर जकू इच्छाधारी कवावे से। ना तारे तो मुंह फेर जकू इच्छाधारी कवावे से।
सच्चे दिल ते चल के तेरे गोगड़िया मैं आऊं सू।
सच्चे दिल ते चल के तेरे गोगड़िया मैं आऊं सू।
तेरी भक्ति की लगन लगी तेरे bhajan बनाऊं सू।
तेरी भक्ति की लगन लगी तेरे bhajan बनाऊं सू।
vijender foje के घर आजा।
vijender foji के घर आजा,
क्यों तू देर लगावे से।
ना तारे तू मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कवावे से। ना तारे तू मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कवावे से।
ना तारे तू मुंह फेर जा क्यों इच्छाधारी कहावे।